हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे रहे हों, खुश रहे हों। तो आज की वीडियो हम शुरू करेंगे, you know एक नज़्म पढ़ेंगे tarana e hindi, जिसे लिखा है अल्लामा इकबाल साहब ने, ठीक है। तो देखते हैं, कुछ तो याद है मुझे, कुछ थोड़ी बहुत याद नहीं है तो देख के पढ़नी पड़ेगी, ठीक है ना, ताकि इंटरप्ट ना हो, है ना। सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी ये गुलिस्तां हमारा। गुर्बत में हो अगर हम, रहता है दिल वतन में, समझो वहीं हमें भी दिल हो जहां हमारा। पर्वत वो सबसे ऊंचा हमसाया आसमां का, वो संतरी हमारा वो पासबां हमारा। गोदी में खेलती हैं इसकी हज़ार नदियाँ, गुलशन है जिनके दम से रश्के जिना हमारा। ए आबरूद गंगा वो दिन है याद तुझको, उतरा तेरे किनारे जब कारवां हमारा। मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी हैं हम वतन हैं, हिंदी हैं हम वतन है हिंदोस्तां हमारा। हिंदी हैं हम वतन है हिंदोस्तां हमारा। यूनान व मिस्र यूरोप, यूनान व मिस्र रोमा सब मिट गए जहाँ से, यूनान व मिस्र रोमा सब मिट गए जहाँ से, अब तक मगर है बाकी नामो निशां हमारा। कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे ज़मां हमारा। इकबाल कोई महरम अपना नहीं जहाँ में, इकबाल कोई महरम अपना नहीं जहाँ में, मालूम क्या किसी को दर्द नहा हमारा। तो दोस्तों इसमें वर्ड्स तो खैर वर्ड मीनिंग के हिसाब से बहुत सारे आए होंगे, तो मैं आपको क्या बताऊं और क्या ना बताऊं, ठीक है। बुलबुलें अगर हम बात करें तो बुलबुलें का मतलब तो देखिए ये हम हम हो गए, यानी हम आपस में, ठीक है, यानी हम लोग हिंदुस्तान में रहने वाले लोग बुलबुलें बोला गया है यहाँ पे, लेकिन बुलबुलें का मतलब वही एक चिड़िया है, है ना, बुलबुल नाइटिंगल्स जिसे हम बोलते हैं। तो गुलिस्तान का मतलब समझ रहे हैं आप, गुलिस्तान मतलब है बागीचा, एक खूबसूरत फुलवारी, ठीक है, ठीक है ना, रोज़ गार्डन या फ्लावर गार्डन, इस तरीके से। गुर्बत यानी गरीबी, ठीक है, तो गुर्बत से मतलब यहाँ पे यही है। गुर्बत के और भी मीनिंग है, मुसीबत है, परेशानी है, है ना, उदासी भी है, या कुछ नयापन या तंगदस्ती, हालत ख़राब, इस तरीके से सब गुर्बत में आता है, ठीक है ना। और ये है अगला, हमसाया बोलते हैं दोस्तों पड़ोसी को, ठीक है।
यानी जो पर्वत है जो सबसे ऊंचा है वो हमसाया है किसका? आसमां का, यानी आसमां का पड़ोसी है। यानी कि यहाँ पे जो आसमान है हमारे मुल्क में पाए जाने वाले, उनकी तारीफ़ की जा रही है, उनकी बुलंदी, बुलंद होने की तारीफ़ की जा रही है, यानी बहुत ऊंची पहाड़ी है, ठीक है। तो हमसाया का असल मीनिंग वही है, नेबर, ठीक है। संतरी सिपाही को बोलते हैं और पासबा बोलते हैं, यानी जो हमारी देखभाल करता है, है ना, जो एक तरह से जो गार्डिंग करता है हमारी, है ना, देखभाल करता है, वॉचमैन की तरह एक काम करता है हमारे लिए, ठीक है। तो अगला वर्ड है गुलशन। गुलशन का मतलब तो आप सभी जानते हैं दोस्तों, गुल मतलब होता है you know फूल, गुल मतलब होता है फूल, और गुलशन से वर्ड मिला के ये बन गया, ठीक है। जहाँ बहुत सारे फूल खिलते हैं उसे हम गुलशन बोलते हैं, है ना, बागीचे वगैरह ये सब, ठीक। और जिनके दम से रश्का जिना, रश्के जिना, यहाँ पे रश्के जिना का मतलब जो है दोस्तों, यानी कि एक तरह से इतना खूबसूरत, रश्क मतलब होता है कि एक होता है जीलस, यानी किसी से जलन होना, किसी की बड़ा अच्छाई देख के जलन होना। एक होता है रश्क, किसी की अच्छाई देखकर ख़ुद भी अच्छा बनने की कोशिश करना, तो ये कहते हैं रश्क होना। यानी किसी ने दस करोड़ का घर ख़रीदा तो एक आदमी जलता है उससे, कहता है यार कैसा बेकार आदमी है और दस करोड़ का घर खरीद लिया, इसकी औकात भी नहीं है और इसने ख़रीद भी लिया, तो ये तो हो गया जलन। एक होता है रश्क, यानी किसी ने दस करोड़ ख़रीदा, लेकिन हम ये सोचें कि हम भी दस या दस से ज़्यादा का महंगा का मतलब और महंगा ख़रीदें और बिना जले, है ना, किसी की ख्वाहिश देखकर, किसी को देखकर कोई ख्वाहिश दिल में जगाना, लेकिन उससे जलना नहीं, बल्कि और अपने आप को बढ़ाने के लिए, अपने आप की एक तरह से उठाने के लिए, अपनी सोच को उठाने के लिए अच्छा सोचना, उसे बोलते हैं रश्क करना, है ना। तो दोस्तों उसके बाद अगला है you know रश्क जिना। हाँ, जिना मतलब है यहाँ पे जन्नत जो है, यानी कि जन्नत को भी रश्क है, यानी इतना खूबसूरत है ये मुल्क अपना कि जन्नत को भी रश्क है कि काश मैं भी ऐसी होती। तो ये बहुत हाई लेवल की बात हो गई, हालांकि जन्नत तो जन्नत ही है, लेकिन फिर भी खूबसूरती की तारीफ़ करते हुए शायर ने बहुत बड़े अल्फाज, बड़े लफ्ज़ को इस्तेमाल करते हुए इसमें ये बात कही, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यह है आब रूद, आब रूद गंगा। तो आब मतलब होता है पानी, ठीक है। तो ये कहते हैं कि आब रूद गंगा यानी गंगा नदी है ना, उसकी पानी की धाराएं, है ना, उसे बोलते हैं आब रूद गंगा। उसके बाद दोस्तों ये है कि यूनान और मिस्र, यूनान यानी कि यूनान, ग्रीस को यूनान बोलते हैं, you know, मिस्र यानी कि इजिप्ट, कायरो जिसकी राजधानी है, और रोमा यानी रोमन, रोमन एम्पायर एक ज़माने में काफ़ी फेमस हुआ करती थी, तो इनका ये नाम लिया है इन्होंने, है ना। तो ये कहते हैं कि यूनान और मिस्र और रोमा सब मिट गए जहाँ से, अब तक मगर है बाकी नामो निशां हमारा, ठीक। तो ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है ना।
तो ये कहते हैं साथ साथ के शायर देखिए बहुत बड़ी बड़ी बात बोलते हैं कि कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी। यहाँ पर हस्ती से मतलब है कि किसी की, किसी का वजूद है ना, किसी का अस्तित्व जिसे हम हिंदी में बोलते हैं, ठीक। तो यही चीज़ है, है ना, वजूद, क़याम, मौजूदगी, ठीक है ना, ये सब हस्ती का मतलब है, ठीक। उसके बाद दोस्तों सदियों का मतलब तो आप जानते हैं, सौ साल से ज़्यादा को सदियों बोलते हैं और एक सदी का मतलब है सौ साल, है ना। और उसके बाद दोस्तों दौर ज़मा का मतलब यहाँ पे है दोस्तों, दौर यानी कि टाइम या पीरियड, कोई वक्त, है ना। तो दौर ज़मा यानी कि जो वक्त का जो रेवोल्यूशन होता है, है ना, उसे हम बोल सकते हैं दौर ज़मा, ठीक है। एक तरह से कुल जमा ये है कि वक्त, दौर या वक्त, ये समझ लीजिए आप। तो लास्ट नज़्म में, ये नज़्म है, है ना, नज़्म और गज़ल में क्या फ़र्क है, मैंने एक इस वीडियो बनाई थी, उसमें आप देख लीजिएगा दोनों की डेफिनेशन। इस वीडियो के लास्ट में भी मैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कीजिएगा कि मैंने उसमें नज़्म की नज़्म की बारे में जो वीडियो बनाई उसका भी लिंक दूंगा और गज़ल के ऊपर जो बनाई है मैंने उसका भी लिंक इसका इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो देखिए ये कहते हैं कि लास्ट जो है बेहतरीन जो एकदम जहाँ इकबाल साहब ने अपना नाम यूज़ किया है यानी तखल्लुस यूज़ किया है, ये है कि इकबाल कोई महरम अपना नहीं जहाँ में, मालूम क्या किसी को दर्द नहा हमारा। अब यहाँ पे जो महरम है, ठीक है, महरम बोलते हैं दोस्तों कि ऐसा रिश्ता जिससे निकाह जायज़ ना हो, ठीक है, यानी ऐसा करीबी रिश्तेदार जिससे निकाह जायज़ ना हो। ये इस्लामिक पॉइंट से है ये, क्योंकि महरम वर्ड जो है अरबिक से लिया गया है, ठीक है ना। तो जैसे ख़ास भाई, ख़ास बहन, ख़ास चचा, ख़ास मामा, ठीक है, माँ बाप, या इस तरीके से जो भी होते हैं, तो जिनसे निकाह जायज़ नहीं होता उसे बोलते हैं महरम, ठीक है ना। या जान पहचान वाला, जिससे शादी जायज़ ना हो, जैसे बाप, भाई, चचा, ताया, खालू, नाना, दादा वगैरह, ये सब, है ना। और इन्हीं जिससे निकाह जायज़ नहीं होता उनसे पर्दा भी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना, ये कहने की बात है, है ना। अब आप समझेंगे कि महरम, महरम यानी भाई, गैर महरम यानी बाहर का कोई बंदा जिसका जिससे निकाह हो सकता है तो वो गैर महरम है, है ना। महरम यानी भाई, बहन, पापा, मम्मी, ये सब महरम होते हैं, यानी अपनी जान पहचान के लोग, अपने लोग, अपना खून, ये समझ लीजिए आप, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है, तो यहाँ पे जो कहने का मतलब है कि इकबाल कोई महरम अपना नहीं जहाँ में, यानी अपना यहाँ पे मतलब है कि कोई अपना जान पहचान वाला नहीं है, यानी कोई अपना ख़ास नहीं है यहाँ। कोई कहते हैं कि इकबाल कोई महरम यानी कोई अपना ख़ास अपना नहीं जहाँ में, यानी कोई अपना दुनिया में है नहीं। मालूम क्या किसी को दर्द नहा हमारा। अब यहाँ पे दर्द नहा एक वर्ड आया है, ठीक है। तो दर्द नहा का मतलब है दोस्तों हिडन पेन, यानी वो दर्द जो अपने अंदर समोए हुए हैं हम, उसे हम बोल सकते हैं दर्द नहा, ठीक है। बस यही सब चीज़ें हैं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो और आज का जो you know topic था हमारे मुल्क के खूबसूरत नज़्म लिखी गई है, यानी अंग्रेज़ों के ज़माने में लिखी गई थी, है ना। तो काफ़ी अच्छी नज़्म थी उस साल भी जब ये लिखी गई होगी। बहरहाल तो आज की तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं और इस वादे के साथ फिर होगी हमारी आपकी मुलाकात। तब तक खुश रहें, आबाद रहें। हमारी वीडियो को सारे दोस्तों रिश्तेदारों में महरम और गैर महरम दोनों को भेजते रहें, ठीक है। चलिए मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।